Welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 124 है। ये टेस्ट सीरीज UPPSC PCS के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर और जीएस के प्रश्नों पर। सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट होंगे। इस टेस्ट सीरीज में अभी तक 123 टेस्ट कंप्लीट हो गए थे, यह है 124। इसका Playlist में लिंक है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 124 तक पहुँच सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है आईपीएल से। हाल ही में आईपीएल क्रिकेट के इतिहास में सबसे बड़ा स्कोर निम्नलिखित में से किस टीम ने बनाया? Indian Premier League. IPL cricket के इतिहास में सबसे बड़ा स्कोर बनाया किस टीम ने और किस टीम के खिलाफ बनाया, वो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है। तो स्कोर जो बनाया है वो बनाया है सनराइजर्स हैदराबाद ने, ठीक है। और किसके खिलाफ बनाया है? मुंबई इंडियंस के खिलाफ। तो डी है इसका आंसर। और अभी भी जो टूर्नामेंट है वो चल रहा है, इससे बड़ा भी स्कोर बन सकता है। तो सनराइजर्स हैदराबाद ने आईपीएल के इतिहास में सबसे बड़ा स्कोर बनाया, कितना? 277 रन बनाए, जिसने आरसीबी के 11 साल पुराने रिकॉर्ड को तोड़ दिया। आरसीबी ने बनाए थे रॉयल चैलेंजर बंगलोर, इन्होंने, इन्होंने बनाए थे वर्ष 2013 में पुणे वॉरियर्स के खिलाफ 20 ओवर में बनाए थे दो सौ तिरसठ रन, जिसमें क्रिस गेल ने 175 रनों की नाबाद पारी खेली थी। और सनराइजर्स हैदराबाद ने जो स्कोर बनाया वो मुंबई इंडियंस के खिलाफ बनाया। वर्तमान में मुंबई इंडियंस की कैप्टनसी किसके पास है? हार्दिक पांड्या के पास। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। हाल ही में समाचारों में रहा इलेक्टोरल बॉन्ड की घोषणा भारत सरकार ने पहली बार कब की थी? 2015 में, 16 में, 17 में, 18 में। इसकी घोषणा की थी सरकार ने पहली बार, केंद्र सरकार ने वर्ष 2017 में। देखिए, इलेक्टोरल बॉन्ड जो होते हैं वो राजनीतिक दलों को चंदा देने का एक वित्तीय जरिया है। यह एक वचन पत्र की तरह होता है जिसे भारत का कोई भी नागरिक या कंपनी भारतीय स्टेट बैंक की चुनिंदा शाखाओं से खरीद सकता है और अपनी पसंद के किसी भी राजनीतिक दल को गुमनाम तरीके से दान कर सकता है। भारत सरकार ने इलेक्टोरल बॉन्ड योजना की घोषणा वर्ष 2017 में की थी और इस योजना को सरकार ने 29 जनवरी 2018 को कानूनन लागू कर दिया था। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। राजाजी टाइगर रिजर्व का नाम किसके नाम पर रखा गया है? राजाजी, राजाजी कहे जाते हैं सी राजगोपालाचारी, तो सी है इसका आंसर। राजाजी टाइगर रिजर्व जो है हरिद्वार उत्तराखंड में शिवालिक पर्वतमाला की तलहटी में स्थित है। यह राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का हिस्सा है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान जिसकी स्थापना हुई थी 1983 में उत्तराखंड में 3 अभ्यारण्यों को मिलाकर, यानी राजाजी को, मोतीचूर को और चीला को मिलाकर। इसका नाम प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी सी राजगोपालाचारी, लोकप्रिय रूप से जिनको राजाजी के नाम से जाना जाता है, के नाम पर रखा गया था।
और इसे वर्ष 2015 में देश का अड़तालीसवां बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल यानी आईपीसीसी की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ बयानवे, उन्नीस सौ अठासी, उन्नीस सौ नब्बे, दो हज़ार दो। जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अठासी में। बी है इसका आंसर। जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल आईपीसीसी जलवायु परिवर्तन से संबंधित विज्ञान के आकलन के लिए संयुक्त राष्ट्र की संस्था है। यह वर्ष 1988 में विश्व मौसम विज्ञान संगठन और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी द्वारा नीति निर्माताओं को जलवायु परिवर्तन के वैज्ञानिक आधार, इसके प्रभावों और भविष्य के जोखिमों तथा अनुकूलन व शमन के विकल्पों के नियमित आकलन हेतु स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इंपॉर्टेंट होते हैं प्रश्न, सीधे सीधे पूछ लिए जाते हैं एग्जाम्स में। इसका उत्तर है, देखिए 1973 में तो प्रोजेक्ट टाइगर आया और यह है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी क्या इसका उत्तर उन्नीस सौ तिरासी है? नहीं, और बाद में इसका उत्तर है 2005 यानी ऑप्शन नंबर ए। तो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी यह पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन एक वैधानिक निकाय है। इसकी स्थापना वर्ष 2005 में टाइगर टास्क फोर्स की सिफारिशों के बाद की गई थी। इसे सौंपी गई शक्तियों और कार्यों के अनुसार बाघ संरक्षण को मजबूत करने के लिए वर्ष 2006 में संशोधित वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के सक्षम प्रावधानों के तहत गठित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस या विश्व वन दिवस या इंटरनेशनल फॉरेस्ट डे कब मनाया जाता है? ये मार्च महीने में मनाया जाता है, हाल ही में इक्कीस मार्च को मनाया गया, तो डी है इसका आंसर। देखिए, मानवता और पृथ्वी के अस्तित्व हेतु वनों और पेड़ों के महत्व के विषय में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस मनाया जाता है। इसे विश्व वन दिवस के रूप में भी जाना जाता है। वर्ष 2023 की थीम वन और स्वास्थ्य है, फॉरेस्ट एंड हेल्थ। चौबीस। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। जीएसटी चोरी के रूप में फर्जी इनपुट टैक्स क्रेडिट दावों में पाए गए मूल्यों के मामले में कौन से दो क्षेत्र शीर्ष पर रहे? बताइए। एक तो है दिल्ली और दूसरा है हरियाणा, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी। देखिए, हाल ही में वस्तु और सेवा यानी जीएसटी चोरी के रूप में फेक इनपुट टैक्स क्रेडिट दावों में पाए गए मूल्यों के मामले में दिल्ली के साथ साथ हरियाणा जो है शीर्ष स्थान पर है, तो बी है इसका आंसर। इससे रिलेट करता हुआ एक प्रश्न है जीएसटी काउंसिल के बारे में या जीएसटी परिषद के बारे में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जीएसटी काउंसिल या परिषद के गठन का आदेश देता है?
280 में तो वित्त आयोग है, ठीक है, इसका आंसर क्लॉज वाला ही होना चाहिए, इसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है, तो सी इसका आंसर होगा अनुच्छेद 279 का ए या का। तो जीएसटी काउंसिल या जीएसटी परिषद अनुच्छेद 279 ए जीएसटी के प्रशासन और संचालन के लिए राष्ट्रपति राष्ट्रपति द्वारा जीएसटी परिषद का गठन किया जाएगा और इसके अध्यक्ष होंगे भारत के केंद्रीय वित्त मंत्री, ठीक है, यानी वर्तमान में निर्मला सीतारमण। और राज्य राज्य सरकार द्वारा जो नामित मंत्री होंगे वो इसके सदस्य होंगे। और जीएसटी काउंसिल को इस तरह से तैयार किया गया है कि केंद्र के पास एक तिहाई मतदान शक्ति होगी और राज्यों के पास दो तिहाई मतदान शक्ति होगी। निर्णय जो लिए जाएँगे वो तीन चौथाई बहुमत से लिए जाएँगे। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। बिम्स्टेक का सचिवालय कहाँ पर स्थित है? बिम्स्टेक में सात सदस्य हैं, भारत इसका मेंबर है। बिम्स्टेक का सचिवालय है बांग्लादेश के ढाका में। देखिए, बिम्स्टेक एक क्षेत्रीय बहुपक्षीय संगठन है तथा बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती और सीमावर्ती क्षेत्रों में स्थित इसके सदस्य हैं जो क्षेत्र एकता का प्रतीक है। इसके सात सदस्यों में से जो पाँच हैं वो दक्षिण एशिया के हैं और जो दो सदस्य हैं वो दक्षिण पूर्व एशिया के हैं, ठीक है। बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल और श्रीलंका, ये तो ये दक्षिण एशिया के हो गए, दक्षिण पूर्व एशिया का म्यांमार हो गया और थाईलैंड हो गया, तो कुल हो गए सात। इसका जो सचिवालय या मुख्यालय है वो है बांग्लादेश के ढाका में। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। हाल ही में अडानी ग्रीन एनर्जी ने अडानी ग्रीन एनर्जी ने राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में 180 मेगावाट का सौर ऊर्जा संयंत्र की शुरुआत की? ये जैसलमेर में की है, डी है इसका आंसर। देखिए, अडानी ग्रीन एनर्जी ने राजस्थान के जैसलमेर के देवी कोट में 180 मेगावाट का सौर ऊर्जा संयंत्र की शुरुआत की, याद रखिएगा। अब इससे रिलेट करता हुआ एक प्रश्न ये है, भारतीय सौर ऊर्जा निगम की स्थापना कब हुई थी? वर्ष 2004 में, 2009 में, 2011 में, 2016 में। भारतीय सौर ऊर्जा निगम, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सब पूछे जाते हैं। 2011 में भारतीय सौर ऊर्जा निगम को वर्ष 2011 में शामिल किया गया था। यह भारत की अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताओं को पूरा करने की दिशा में नवीकरणीय ऊर्जा योजनाओं या परियोजनाओं के लिए नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की प्राथमिक कार्यान्वयन एजेंसी के रूप में कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। भारतीय रिमोट सेंसिंग संस्थान की स्थापना हुई थी कब? भारतीय रिमोट सेंसिंग संस्थान की स्थापना हुई थी 1966 में, यानी ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। ठीक है, एक प्रश्न तो ये हो गया इंपॉर्टेंट। और भारतीय अंतरिक्ष विभाग के तहत की गई थी इसकी, भारतीय रिमोट सेंसिंग संस्थान की स्थापना भारतीय अंतरिक्ष विभाग के तहत की गई थी। और इम्पोर्टेंट है कहाँ पर स्थित है, यह है उत्तराखंड के देहरादून में, तो विकल्प ए करेक्ट है।
एफआरआई भी वहाँ पर है, forest research institute. Question number बारह है जीआई टैग के बारे में, यानी ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, हिंदी में भौगोलिक संकेतक टैग के बारे में दो कथन है यहाँ पर, इनमें से कौन सा सही होगा? जीआई पंजीकरण की देखरेख वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अधीन उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा की जाती है। एक पंजीकृत जीआई की जो वैधता होती है वो दस वर्षों के लिए होती है। बिल्कुल ये करेक्ट है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। देखिए जीआई टैग एक ऐसा नाम या चिन्ह है जिसका उपयोग कुछ विशिष्ट उत्पादों के लिए किया जाता है जो किसी विशिष्ट भौगोलिक स्थान या उद्गम से समानता रखते हैं। यह उत्पाद को दूसरों द्वारा कॉपी या नकल किए जाने से भी बचाता है। एक पंजीकरण जीआई की वैधता होती है दस वर्षों के लिए और जीआई पंजीकरण की देखरेख वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अधीन उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा की जाती है। तो सी करेक्ट है, ये दोनों के दोनों सही हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ पर है? कहाँ पर है? यह है कलकत्ता में, कोलकाता में यानी पश्चिम बंगाल में। तो भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण की स्थापना हुई थी अठारह सौ इक्यावन में और मुख्य रूप से रेलवे के लिए कोयला भंडार खोजने के लिए की गई थी। इसका जो मुख्यालय है वो है कलकत्ता में यानी पश्चिम बंगाल में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में मसान होली मनाई जाती है? मसान होली, मसान का अर्थ है हिंदू धर्म में वह स्थान जहाँ पर शवों को जलाया जाता है, यानी शमशान घाट या मुर्दा घाट। ठीक है, इसके ऊपर मूवी भी बनी है। मसान होली जो मनाई जाती है वो मनाई जाती है वाराणसी में। डी है इसका आंसर। ठीक है, इसमें जो भक्त होते हैं वो चिता की राख और गुलाल को एक दूसरे पर लगाते हैं, तो डी है इसका आंसर। तो हाल ही में वाराणसी में जो है दो दिवसीय विशेष आयोजन के रूप में मसान होली मनाई गई और इस दौरान जो भक्त होते हैं वो एक दूसरे पर अंतिम संस्कार की अग्नि की राख और गुलाबी पाउडर यानी गुलाल डालते हैं। इस आयोजन को मृत्यु का जश्न मनाने के तौर पर भी देखा जाता है। इस उत्सव के दौरान कई लोग नदी के किनारे अथवा घाट पर बड़ी संख्या में एकजुट होते हैं। तो विकल्प डी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। लठमार होली डैश में मनाई जाती है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है प्रश्न, लठमार होली जो मनाई जाती है वो मनाई जाती है बरसाना में, बरसाना और नंदगांव में, ठीक है, यानी उत्तर प्रदेश में, और जिला पूछ ले तो मथुरा। तो लठमार होली हिंदू त्यौहार होली में मनाया जाने वाला एक स्थानीय उत्सव है। बरसाना और नंदगांव में लठमार होली मनाई जाती है। बरसाना और नंदगांव उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में है और इस त्यौहार के दौरान ब्रजमंडल के होली गीत शुद्ध ब्रज भाषा में गाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। गुरु नानक जयंती प्रतिवर्ष हिंदू कैलेंडर के अनुसार किस माह की पूर्णिमा तिथि को मनाई जाती है? आषाढ़, चैत्र, वैशाख, कार्तिक।
सिखों के दस गुरु हुए, दस गुरु में प्रथम गुरु और इनकी जो जयंती मनाई जाती है वो नवंबर महीने में मनाई जाती है और तो कार्तिक माह हो गया, डी है इसका आंसर। देखिए, गुरु पर्व का उत्सव जिसे प्रकाश उत्सव भी कहा जाता है, पहले सिख गुरु गुरु नानक के जन्म का सम्मान करता है। यह कार्तिक माह की पूर्णिमा तिथि यानी पूर्णमासी या पूर्णिमा को मनाया जाता है। गुरु नानक जो कि सिख धर्म के संस्थापक और सबसे प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण सिख गुरुओं में से एक हैं, सिख लोगों द्वारा सर्वोच्च सम्मान में रखे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन पर अजय, निम्नलिखित में से किस राज्य में चपचार कूट त्योहार मनाया जाता है? चपचार कूट किस राज्य का त्योहार है? यह है मिजोरम का, तो सी है इसका आंसर। देखिए, मिजोरम का सबसे बड़ा और सबसे खुशी का त्यौहार चपचार कूट पूरे मिजोरम में मनाया जाता है। चपचार कूट को राज्य के लोगों के लिए सबसे महत्वपूर्ण बसंत त्यौहार माना जाता है। यह त्यौहार राज्य में एक सार्वजनिक अवकाश है और मुख्य रूप से पारंपरिक बांस नृत्य, चेरब और अन्य नृत्य किए जाते हैं और हजारों लोग जो है इसमें शामिल होते हैं। इंपॉर्टेंट हैं त्यौहार, इनको मैच वैच करके यूपीएससी भी कई बार प्रश्न बना चुकी है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। वर्ष के किस महीने में हर साल सूरजकुंड मेले का आयोजन हरियाणा में होता है? देखिए, प्रत्येक वर्ष सूरजकुंड मेला जो है हरियाणा के फरीदाबाद में ही मनाया जाता है, उस चीज़ को याद रखिएगा। और ये बनाया जाता है फरवरी महीने में, तो बी है इसका आंसर। सूरजकुंड शिल्प मेला भारत के सबसे बड़े शिल्प मेले में से एक है, मेलों में से एक है जो प्रतिवर्ष हरियाणा के फरीदाबाद में आयोजित किया जाता है। मेला वास्तव में हरियाणा के सभी मेलों और त्योहारों में सबसे लोकप्रिय है और देश के सभी हिस्सों में बड़ी संख्या में आगंतुकों को आकर्षित करता है। यहाँ तक कि विश्व भर से कई पर्यटक जो है प्रत्येक वर्ष सूरजकुंड मेले, सूरजकुंड शिल्प मेले की मेले में भारत की गौरवशाली संस्कृति और विरासत को देखने के लिए पहुँचते हैं। तो प्रश्न पूछा जाए कि इस वर्ष का सूरजकुंड मेला है, उस वर्ष का सूरजकुंड मेला है, हाल ही में सूरजकुंड मेला कहाँ मनाया गया? नई दिल्ली, भोपाल, लखनऊ, फरीदाबाद। तो फरीदाबाद में ही मनाया जाता है हर साल हरियाणा में, वही उसका आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। बिहू पर्व भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? बिहू पर्व है असम का, तो असम में मनाया जाता है, ये बी है इसका आंसर। देखिए, बिहू नृत्य भारतीय राज्य असम का एक स्वदेशी लोक नृत्य है। यह नृत्य आमतौर पर युवा पुरुषों और महिलाओं द्वारा किया जाता है। इस लोक नृत्य में नर्तकों की पारंपरिक वेशभूषा जो होती है वो रंगीन होती है और लाल रंग की थीम पर केंद्रित होती है। ठीक है, जैसे कि आपको दिख भी रहा होगा इस इमेज में। तो ट्वेंटी है इंपॉर्टेंट प्रश्न। सब्सक्राइब रखिएगा Civil Services Study चैनल को, ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट पीडीएफ सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। पीसीएस की हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। धन्यवाद।